बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हर तरह की बीमारी और परेशानियों से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम कुकिंग होम में dahi phulki banane ki recipe share करेंगे। यहाँ पर मैं आपको dahi phulki बनाने की कुछ टिप्स दूंगी जिससे कि आपकी फुल्की अंदर से बहुत सॉफ्ट बनेगी। अक्सर हम जब फुल्की बनाते हैं तो उनमें कुछ गांठें टैप आ जाती हैं, वो हार्ड सी बनती हैं, लेकिन जब आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी फुल्की बहुत सॉफ्ट बनेगी और बहुत Delicious बनकर तैयार होगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमने एक पेस्ट तैयार कर लेना है। पेस्ट बनाने के लिए हमें जो चाहिए है वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च और वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट। इन सबको हम एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें टू टेबल स्पून पानी ऐड करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अभी हम इसको रखेंगे एक साइड पर, बाद में इसका इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर बोल में एक कप बेसन ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून जो हमने पेस्ट तैयार किया है वो ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। नमक और मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका हमने एक बैटर तैयार कर लेना है। तो एक साथ पूरा पानी नहीं डालेंगे वरना फिर इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अब जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो फिर हम इसको हाथ से फेंट लेंगे, क्योंकि हाथों से फेंटने से इसमें जो हवा होती है ना वो अच्छे से भर जाती है। एक पिंच के बराबर हम इसमें बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और इसे चार पाँच मिनट के लिए खूब अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि हमारा बैटर जो है ना वो फ्लफ़ी सा हो जाएगा। जब हम इसे पानी में इस तरह से ड्रॉप करेंगे ना तो ये बैटर इस तरह से तैरना चाहिए। तो समझ लीजिए आपका बैटर एकदम परफेक्टली रेडी है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो दस मिनट के बाद चलिए अब हम फुल्कियों को फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर ऑयल को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और चम्मच के साथ फुल्कियों को ड्रॉप करेंगे। एक चम्मच में बैटर लेकर दूसरे चम्मच से इस तरह से डालते जाइए और मीडियम फ्लेम पर ही हमने फुल्कियों को फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैं आपको एक टिप्स देती हूँ, जब आप फुल्कियों को फ्राई करें तो ज़्यादा ऑयल ना लें, इस तरह से ऑयल लें कि आपकी फुल्कियाँ थोड़ी सी बाहर रहें, जिससे कि आप देखेंगे इसमें छोटी छोटी सी जालियाँ बनने लगेंगी। तो इन जालियों के ज़रिए अक्सर जो फुल्कियों के अंदर गांठ पड़ जाती है वो नहीं पड़ेगी। तो ये स्टेप आप ध्यान से करिएगा। तो आप देख सकते हैं हमारी फुल्कियों में अंदर से जाली बनने लगी है। इसका मतलब है हमारी फुल्कियाँ अंदर से सॉफ्ट और मुलायम बन रही हैं, इसमें कोई गांठ नहीं आ रही है। एक मिनट के बाद हम इसकी साइड को टर्न करेंगे और उलट पलट कर हम इसको गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमने मीडियम ही रखनी है। यहाँ पर तीन से चार मिनट मैंने फुल्कियों को फ्राई किया है मीडियम फ्लेम पर। ये बहुत अच्छे से गोल्डन कलर की हो गई हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और जो बाकी फुल्कियाँ बची हैं हम उनको भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और फ़ौरन ही हम अपनी फुल्कियों को एक मिनट के लिए नॉर्मल टेम्परेचर के पानी में डाल देंगे। एक मिनट के बाद हमने इनको हल्के हल्के हाथों से दबाकर इनका पानी निकाल लेना है।
अब हम एक डिश में तकरीबन 400 ग्राम के करीब दही ले लेंगे और इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे, एकदम इसको लम्स फ्री कर लेंगे। अब हमने जो पेस्ट बनाया था लाल मिर्च और लहसुन का वन टेबल स्पून ऐड करेंगे। हाफ़ टी स्पून काला नमक ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ गिलास पानी। हाफ़ गिलास पानी डालकर इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। हमने दही का जो ये बैटर है ना, हल्की सी पतली साइड पर रखना है, क्योंकि जब हम इसमें फुल्कियाँ डालेंगे तो फुल्कियाँ जो है वो दही को सोख लेती हैं और ये ऑटोमेटिकली गाढ़ा हो जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ कप बॉयल किए हुए चने, हाफ़ कप उबले हुए आलू ऐड करेंगे बारीक क्यूब में कटे हुए। एक छोटे साइज़ की प्याज बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। आप चाहें तो सिर्फ फुल्कियाँ डालकर भी इसे बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे फुल्कियाँ जो हमने तैयार करके रखी हुई थी। अब हम इस पर स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पुदीना ऐड करेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे। इस तरह से हमारी बहुत ही ज़बरदस्त dahi phulki बनकर तैयार है। मैं आपको तोड़ कर भी दिखा देती हूँ ये कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई हैं। ये देखिए, अंदर से इनमें कोई गांठ नहीं है, एकदम सॉफ्ट फुल्कियाँ बनकर तैयार हुई हैं। अगर आप इस मेथड से dahi phulki बनाएंगे तो आपकी फुल्कियाँ एकदम सॉफ्ट और Delicious बनकर तैयार होंगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।